नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का यूट्यूब चैनल Jobs Today में। दोस्तों इस वीडियो में हम यहाँ पे बात करने वाले हैं Indian Air Force group C की नई भर्ती जो आई है, नई वैकेंसी आई है Offline form 2021 की, उसके बारे में बात करेंगे कि कैसे आप लोग जो है इसे स्टेप बाय स्टेप भर सकते हैं और फॉर्म में जो है फॉर्म में के किस लाइन में क्या भरना है, कितने लिफाफ लगाना है, कितने का डाक टिकट लगाना है, पता कैसे करें और कहाँ से इसे जो है वह लिखे। ठीक है, ये जो है जो आपका एड्रेस होगा जहाँ पे आप इस फॉर्म को जो है सेंड कीजिएगा वह कौन से एड्रेस पे सेंड कीजिएगा, ये तमाम जानकारी मैं इस वीडियो में दे देने वाले हूँ आपको, ताकि आपके मन में जो भी डाउट हो वह क्लियर हो जाएगी। दोस्तों ये Indian Air Force की जो है वह 2021 की थर्ड यहाँ पे वैकेंसी है। इससे पहले भी दो वैकेंसी आई हुई थी जिसका रिटन एग्जाम अभी चल रहा, और ये एक तीसरी जो है वैकेंसी आई है जिसके बारे में मैंने डिटेल वाली वीडियो दे दी है। अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो ऊपर लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाके जरूर चेकआउट कर लीजिए। और नीचे भी आपको जो है डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से भी आप देख सकते हैं। दोस्तों आगे बढ़ते हैं और आपको तमाम जानकारी देते हैं, बस वीडियो को आप लोग पूरा देखिए ताकि आपके मन में जो भी डाउट हो यहाँ पे क्लियर हो जाएगी। दोस्तों आप सभी देख सकते हैं आपको कुछ इस तरह का जो है यहाँ पे हाँ, पूरा दो पेज का नोटिफिकेशन मिलेगा। नोटिफिकेशन नहीं, ये जो है वह Offline form का जो है फॉर्म मिलेगा, इसे आपको प्रिंट निकलवा लेना है। प्रिंट निकलवाने के बाद आपको क्या करना है, या आपके जो कचहरी होगा, ठीक है, वहाँ पे भी आपको ये जो फॉर्म देखने को मिल जाएगा। तो ये है परफॉर्मा फॉर एप्लीकेशन फॉर्म। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ से आपको application for the post of, तो यहाँ पे जो है वह लिखना है जिस भी पोस्ट के लिए आप आवेदन कर रहे होंगे। जैसे अगर आप कुक के लिए कर रहे हैं तो कुक लिखना है। अगर आप जो है वह किसी और जो है पोस्ट के लिए, जैसे कि एच के एस के लिए कर रहे हैं या, या आप जो है एम टी एस के लिए या एल डी सी के लिए, जो भी पोस्ट के लिए कर रहे हैं तो ये ये चीज़ यहाँ पे लिख सकते हैं। तो यहाँ पे आप अपना जो है जो भी पोस्ट होगा वो यहाँ पे लिख दीजिए, ठीक है। उसके बाद इनके बाद आपको यहाँ पे जो है वह क्या लिखना है, तो अपना यूनिट लिखना है। यूनिट कौन सा होगा तो चलिए मैं दिखा दूँ आपको। दोस्तों अब यहाँ पे आप लोग थोड़ा ध्यान दीजिएगा, पोस्ट कैसे चूज कीजिएगा और आप यूनिट कैसे लिखिएगा। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, यहाँ पे सबसे पहला हम एग्जाम्पल के तौर पे आपको बता रहे हैं, जैसे अगर आप जो है कुक ऑर्डिनरी जो है वह ग्रेड के लिए अगर आप अप्लाई कर रहे हैं तो कुक पोस्ट के रूप में लिखिएगा, ठीक है। जो पोस्ट के जगह पे आप कुक लिखिएगा और कुक जो है आप इस यूनिट में आप सेलेक्ट किए हैं, ठीक है। तो ये आपका यूनिट नेम हो जाएगा एयरफोर्स कमांडिंग एयर जो है यहाँ पे air officer commanding air force centre जो मेडिकल है स्टेबलाइजमेंट, वहाँ पे आपको देना है, ठीक है। ये सुब्रतो पार्क न्यू दिल्ली में है, ये इसका पिन कोड है। तो ये पूरा आपको लिखना होगा। तो ये पूरा कैसे लिखिएगा, ये थोड़ा लंबा है और आप जो है वहाँ पे जो आपका यूनिट नेम है वहाँ पे जगह थोड़ा कम दिया गया है, तो आप जो है फ्रेश अक्षरों में वहाँ पे होगा, हो सकता है तो ऊपर नीचे करके लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा। तो दोस्तों आपने जो है अच्छे से समझ लिया है क्या यहाँ पे लिखना है पोस्ट, और यहाँ पे यूनिट नेम आपको लिख देना है। जैसे ऊपर में थोड़ा लिख लीजिए, उसके बाद नीचे से आप यहाँ पे लिख सकते हैं, ठीक है, अगर नहीं अट रहा होगा तो। उसके बाद यहाँ पे पोस्ट अप्लाइड फॉर, किस पोस्ट के लिए आप आवेदन कर रहे हैं, तो जो भी पोस्ट के लिए कर रहे हैं थोड़ा डिटेल में यहाँ पे लिख दीजिएगा, ठीक है। जैसे कुक का ऑर्डिनरी ग्रेड का है, तो इस तरह से वहाँ पे लिख सकते हैं। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे जो है अपना ब्लॉक लेटर यानी कि जो कैपिटल अक्षर होगा उसमें आप अपना नाम लिखिएगा, वही नाम लिखिएगा जो आपके मैट्रिक के जो है सर्टिफिकेट में होगा। फादर्स नेम वही लिखिएगा जो मैट्रिक के सर्टिफिकेट में दिया होगा। डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे आपको जो है वह लिख लेना है। और डेट ऑफ बर्थ के रूप में आपको क्या करना है, मैट्रिक का जो है यहाँ पे जो आपका सर्टिफिकेट होता है उसको यहाँ पे अटैच करना है। ये चीज़ ध्यान रखिएगा क्योंकि कहा गया है अटैच कॉपी ऑफ जो है बर्थ सर्टिफिकेट सेल्फ अटेस्टेड। तो काफ़ी कैंडिडेट के पास क्या होता है, जन्म प्रमाण पत्र नहीं होता है, तो उसके जगह पे वो जो है अपना मैट्रिक का यहाँ पे लगा सकते हैं और साथ में उस पर आप सिग्नेचर भी कर लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों आप बात आती है एज, जो एज एज ऑन जो है द लास्ट डेट. तो आपको क्या करना है यहाँ पे, तो आपको मैंने जो लास्ट डेट बताया था इस वैकेंसी को लेकर, तो कौन सा डेट बताया था आपको ध्यान रखना है आपको। ये फॉर्म दोस्तों 20 जुलाई से जो है स्टार्ट हुआ है, ठीक है। और आपका लास्ट डेट इसका जो दिया गया है यहाँ, तो वो दिया गया है आपका जो है यहाँ पे 28 अगस्त, ठीक है, 28 अगस्त 2021 दिया गया है। तो ये चीज़ ध्यान रखिए, ये इसकी लास्ट डेट होगी। और आपको क्या करना, लास्ट डेट जो 28 अगस्त होता है ना दोस्तों, उससे आपका जो है एज का कैलकुलेशन करना, वो कैसे करना है, तो आपको जो है वह गूगल में जाना है और गूगल में टाइप करना है एज कैलकुलेटर। तो मैं चलिए वो भी आपको बता दे रहा हूँ यहाँ पे। तो इस तरह से आपको भी जो है एज कैलकुलेटर पे आ जाना है, ठीक है। आप गूगल में टाइप कीजिए तो आ जाएगा। वैसे मैंने इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो वहाँ पे आपको आना है। और साथ में क्या करना है, ये जो आपको पहला वाला दिख रहा है डेट ऑफ बर्थ, इसमें आप अपना डेट ऑफ बर्थ डाल लीजिएगा, जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ होगा। मैं कुछ भी यहाँ पे डाल दूँ, ठीक है। चलिए मैं अपना डेट ऑफ बर्थ या किसी कैंडिडेट का यहाँ पे डाल दे रहा हूँ, जो आपका जुलाई 26 और यहाँ पे उन्नीस सौ जो है वह संतानवे कर दे रहा हूँ मैं, ये ऐसी मैं डाल दे रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे मैं डाल दिया। अब जो है लास्ट डेट जो रखा गया है इस वैकेंसी के लिए वह रखा गया है 28 अगस्त। तो अगस्त मैंने मंथ चूज कर लिया। अब 28 जो यहाँ पे यहाँ पे चूज कर ले रहा हूँ। अब 2021 यहाँ पे है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, ये सारे काम करने के बाद दोनों जगह जो है ऊपर में आप जो है अपना डेट ऑफ बर्थ लिखिए, नीचे जो है जो लास्ट डेट होगा 28 अगस्त 2021 जो है यहाँ पे सिलेक्ट करने के बाद आप यहाँ पे कैलकुलेट पे जो है क्लिक कर देना है। तो आपको क्या होगा, सारा डिटेल आ जाएगा। जैसे 24 साल के कैंडिडेट हैं, उनका एक मंथ हुआ है और दो दिन हुआ है। तो इस तरह से आपको क्या करना है, लिख देना है। इसमें भी आपको मैं बता दे रहा हूँ। तो अब क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे जैसे मैंने बताया साल वाले में आपको यहाँ पे लिख देना है 24 साल, और मंथ वाले में एक मंथ या दो मंथ जो भी होगा वो लिख लीजिएगा। और डेट में जितने दिन का होगा, दो दिन, एक दिन, दस दिन, पाँच दिन, वो आप लिख लीजिएगा। तो इस तरह से आप जो यहाँ पे ये भी कर सकते हैं। और नेक्स्ट आता है एड्रेस फॉर जो है वह कोरस्पॉन्डिंग कोरस्पॉन्डेंस एड्रेस होता है एक, और एक होता है परमानेंट एड्रेस। तो इसमें क्या डालना है, छः नंबर वाले में जो आपका कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस होगा उसमें क्या करना है, आपको वो एड्रेस डालना है जहाँ पे आप फ़िलहाल रहते हैं, ठीक है, वो आपको यहाँ पे एड्रेस जो है डाल देना है। और परमानेंट एड्रेस वो डालिएगा जो आपके आधार कार्ड पे होगा, या आधार कार्ड पे नहीं तो आपके जो हुआ जो आपका जो मैत्रिक गांव होगा, ठीक है, वहाँ वो आपको डाल देना है। अगर आप एक ही जगह पे रहते हैं, जो आपका जो परमानेंट एड्रेस और करस्पॉन्डेंस एड्रेस दोनों सेम होगा तो सेम ही सेम ही आपको जो है दोनों में यहाँ पे फिल कर देना है। उसके बाद आठ नंबर में क्या करना है, जो भी कैटेगरी से आप हैं, जनरल, ओबीसी, SC, ST, तो वो यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा, अगर आप SC, ST या ओबीसी से हैं तो आपको क्या करना है कि अपना जो है वह कास्ट सर्टिफिकेट भी जो है वह सिग्नेचर करने के बाद आपको लिफाफ में डाल देना होगा, ठीक है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन, जो भी एजुकेशन होगा, 10th 12th ग्रेजुएशन या आईटीआई, वो आपको डाल देना है और उसका जो है सर्टिफिकेट आपको या मार्कशीट जो होगा वो दोनों चीज़ लगा देना है। अगर आप किसी भी पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं, अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो आप एक्सपीरियंस यहाँ पे दे के और उसका भी आपको जो है वह जो जिरॉक्स होगा वो आपको सेल्फ अटैच करके यानी कि सिग्नेचर करने के बाद आपको लगाना होगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों जो कैटेगरी वाइज होगा, जो भी कैटेगरी से अगर आप हैं तो वो आपको जो है यहाँ पे जो है वह डाल देना है। अगर आप जो है यहाँ पे हैंडीकैप वगैरह है तो वो आपका जो है यहाँ पे हार्ड कॉपी लगाना होगा, यानी कि सेल्फ अटैच करके उसका, ठीक है। यहाँ पे हो गया। अब टेक्निकल ट्रेनिंग एक्सपीरियंस अगर आपके पास है तो वो भी आप यहाँ पे लगा सकते हैं। तो जो भी यहाँ पे कॉपी लगाइएगा, अगर एक्सपीरियंस जो भी यहाँ पे देते हैं एक साल दो साल का, तो आपको क्या करना होगा, जो उसका जो सर्टिफिकेट होता है उसका जीरोक्स पे जो है सिग्नेचर करने के बाद वो लगाना होगा। डोमिसाइल मांगा गया है दोस्तों, तो डोमिसाइल यहाँ पे कैसे लगाएंगे, कितना पुराना लगाएंगे, तो दोस्तों अगर आपके पास कोई भी डोमिसाइल है ना तो वो आप लगा सकते हैं, एक साल दो साल चार साल, जो भी पुराना डोमिसाइल है या नया है तो वो भी लगा सकते हैं, ठीक है। और उस पर जो है अपना सिग्नेचर ज़रूर कर लिए। और डोमिसाइल में यहाँ पे क्या करना है, जो भी राज्य से आप बिलोंग करते हैं, जो भी स्टेट से आप बिलोंग करते हैं, उसका नाम आपको लिख देना है। तो दोस्तों ये चीज़ ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट आता है यहाँ पे जो है वह whether a register with any employment exchange. अगर आप किसी भी एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज में रजिस्टर्ड हैं तो आपको क्या करना है, यस कर देना है, अगर रजिस्टर्ड नहीं है तो नो कर देना है। पंद्रह नंबर को ऐसे ही छोड़ सकते हैं आप लोग, या पढ़ने का मन है तो पढ़ सकते हैं। डेट के जगह पे जो भी डेट को इस फॉर्म को आप भर रहे हैं वो डेट लिख दीजिए, यहाँ पे आपका जो सिग्नेचर होगा, ठीक है। अब यहाँ पे बात आती है फॉर जो है ऑफिस रिकॉर्डेड ओनली, तो यहाँ पे आपको ये सभी लाइन जो है आपको छोड़ देना है, ठीक है। ये जो है सिर्फ और सिर्फ जो है यहाँ पे आपका ऑफिस में यूज होगा, तो एक्सेप्ट होगा। अगर ये फॉर्म सारा कुछ सही भरिएगा तो एक्सेप्ट कर दिया जाएगा, अगर रिजेक्ट, अगर गलत कुछ भी होगा तो रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो छोटी छोटी चीज़ें इसमें ज़रूर ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट आते हैं एडमिट कार्ड के ऊपर।
तो इसमें भी आपको क्या करना है, वही पोस्ट लिखना है जो आपने ऊपर वाले में चूज किया है। जैसे कुक का चूज किया है तो कुक इसमें लिख देना है। अगर आप सफाई कर्मी का सेलेक्ट करते हो वो लिख देना है, एलडीसी का करते हो तो एलडीसी लिख देना है। जो भी पोस्ट आपने यूज किया है ऊपर वाले में लिखा है वही आपको इसमें भी लिख देना है दोस्तों, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। उसके बाद सेम टू सेम आपको नेम यहाँ पे लिख देना है, अपना फादर्स नेम लिख देना है, ठीक है। अब यहाँ पे जो है वह एड्रेस जो होगा, ये एड्रेस आपका जो होगा, ठीक है, यहाँ पे क्या कहा गया है कि एड्रेस फॉर कॉरेस्पॉन्डेंस और यहाँ पे to be filled same as per column six. तो छः छठे लाइन में आपने जो है यहाँ पे जो परमानेंट एड्रेस नहीं बल्कि कॉरेस्पॉन्डिंग जो तत्काल आपका जो एड्रेस होता है, तो वो ये वाले जो लाइन में छः नंबर लाइन में जो भी एड्रेस आपने भरा होगा वही आपको यहाँ पे भी जो है वह तीन नंबर लाइन में भर देना है। सब कुछ village, post office, district, state, pin code सारा कुछ सही से आप लोग भर दीजिएगा। उसके चार और पाँच नंबर जो कॉलम होगा ये दोनों आपको छोड़ देना है, ठीक है। तो ये दोनों को छोड़ दीजिए आप, ताकि जो है ये सब ऑफिस में आपका जो है वह इंडेक्स नंबर, फिजिकल टेस्ट और आपका written exam test, medical test जो भी होगा वो आपको अलग से यहाँ पे वेन्यू ये एडमिट कार्ड भेजा जाएगा। तो मैंने आपको तमाम जानकारी दे दिए हैं। अब यहाँ पे बात करते हैं आपको क्या-क्या यहाँ पे जो है डॉक्यूमेंट लिस्ट देना होगा। तो सबसे पहले आप जो है अपना वह जो भी क्वालिफिकेशन आपका होगा 10th 12th उसका सर्टिफिकेट लगाना है, यानी कि मार्कशीट उसका लगाना है। डेट ऑफ बर्थ के रूप में आप के पास अगर कोई भी प्रूफ है डेट ऑफ बर्थ का तो वो लगा सकते हैं, या आप जो है मैट्रिक का जो है वह सर्टिफिकेट लगा सकते हैं। आपको क्या करना है, डॉक्यूमेंट के रूप में एक आधार कार्ड जो है वह अटैच करना है, सब पे सिग्नेचर करना है दोस्तों, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। साथ में आपने जो है वह कोई भी अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो उसका जो है वह सर्टिफिकेट लगाना है, जीरोक्स सेल्फ अटैच करके। उसका टेक्निकल कोई डिग्री है तो उसको लगाना है। आप डोमिसाइल जिस भी स्टेट से बिलोंग करते हैं तो वो लगा सकते हैं। अगर आपके पास जो है वह ओबीसी या SC ST का कास्ट सर्टिफिकेट है तो वो भी लगा सकते हैं। और यहाँ पे दोस्तों आपको एक जो यहाँ पे वह फ़ोटो लगाना है, उसके बाद आपको क्रॉस यहाँ पे सिग्नेचर कर देना है, ठीक है। ये हो गया। अब क्या करना है, एक बड़ी लिफाफ लेनी है और एक छोटी लिफाफ लेनी है। बड़ी लिफाफ में जो है आप अपना एड्रेस लिख दीजिएगा, ठीक है। आप अपना एड्रेस लिख दीजिएगा एक तरफ, और एक तरफ जहाँ पे भेजना है वो लिखना है। और उस पर जो है आप जिस भी माध्यम से भेजना चाहते हैं, पोस्ट माध्यम से जो है भेजना है। अगर आप चाहे रजिस्टर्ड पोस्ट कर सकते हैं या स्पीड पोस्ट या नॉर्मल पोस्ट के डाक टिकट के द्वारा भी आप भेज सकते हैं। साथ में आपको क्या करना है, दस रुपये का स्टाम्प पेपर छोटे वाले लिफाफ पे जो है वह चिपकाना है। और उन क्या करना है, उस पर जो है आपको अपने घर का जो कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस होगा वो भर देना है, ठीक है। या टेम्प्रोरी एड्रेस होगा या परमानेंट एड्रेस जो भी है वो आपको उस पर फिल कर देना है, ताकि आपका एडमिट कार्ड आपके पते पे आ सके। लेकिन दोस्तों आप लोग चिंता मत कीजिए, क्योंकि नेक्स्ट डे जो है आपको इसी पे एक वीडियो मिल जाएगी कैसे और कौन-कौन से डॉक्यूमेंट क्या कैसे है, सारा कुछ जो बताया जाएगा कि आप लिफाफ को कैसे भर सकते हैं और कैसे आपको भेजना है। तो ये तमाम जानकारी अलग से दी जाएगी दोस्तों। आई होप कि आप लोग के मन में जो भी डाउट हो वो क्लियर हो चुका है। अगर कोई भी सवाल या सुझाव है तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद, मिलते फिर अगली वीडियो में।